भारत पुरी दुनिया के लिए ब्राइट स्पोर्ट है दुनिया में जगड़े होते हैं तो भारत को विश्व बंधु के तौर पर जगड़ा सुल जाने वाले देश के तौर पर देखा जाता है कहीं युद्ध होता है अभी आपने देखा होगा रश्या और उक्रेन के भी लड़ाई चल रही थे दुनिया के अनेक देशों के लोग महां फसे हुए थे वो वहां से बाहर निकलना चाहते थे और वहां एक ही पास्पोर्ट चलता था दुनिया के किसी भी देश के नागरी को वो बम गोले के बीच से निकलना हो युक्रेन में से तो ये की पास्पोर्ट चलता था और वो पास्पोर्ट था मेरे देश का तिरंगा जन्डा पाकिस्तान के लोग भी तिरंगा जन्डा दिखाते थे तो वहां की सेना जाने देती थी आपने उकरेन में देखा है उद्धे के समय जो बच्चे से बहां सबने मैसूस किया कि भारत के तरंगे की ताकत क्या बढ़ी है भारत आप में से तो आई दिन लोग विदेश जाते आपने देखा होगा आज हिंदुस्तान के पास्पोर्ट की ताकत क्या है यह होती है देश की साग मुझे बताइए मेरे आनन खेडा के भाई भेन क्या आपको देश की यह मजबूती खबर मिलती है गर्व होता है कि नहीं होता है कि दुनिया गर्व करती है तो आपको गर्व होता है कि नहीं है आपका माथा उंचा होता है कि नहीं होता है लेकिन ये कॉंग्रेस वह क्या कर रहे गिया कॉंग्रेस रफ रोती बैठती है और मोदी को गाली दो डिक्सिनेरी खोज कोरते रोज नहीं गाली निकालते हैं रोज नहीं गाली निकालते हैं और कॉंग्रेस आज मोदी देश को एक करने के सरदार के सपने को पक्ता कर रहा है कॉंग्रेस देश को बाटने में जुटी है कॉंग्रेस समाज में लड़ाई जगड़ा कराना चाहती है बाई और भेनों आज कल पूरे देश में एक बहुत बड़ी चर्चा चल रही है कि आखिर कॉंग्रेस इतनी बॉखला क्यों गई है कॉंग्रेस इतनी संतुलन क्यों खोब बैटी है भाईयों बहनों कॉंग्रेस आज फेक फैक्टरी याने फर्जी मालकी फैक्टरी बन गई है महबत के दुकान बोलकर कॉंग्रेस जूट का सामान क्यों बेटने लगी है आपने देखा होगा जब कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो आया तो मैंने पहले ही बयान दिया था कुछी दिन मैंने कहा था कि कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों पर मुस्लिम लिग की छाप है अग कॉंग्रेस इतनी हतास और निराश है कि अपनी सिती बचाने के लिए उसने अपने आपको मुस्लिम लिग को समर्पित कर दिया है और इसका कारण है लगातार कॉंग्रेस का जो जनातार खिसकता जा रहा है साट साल तक कॉंग्रेस ने जिन की परवा नहीं की अब वो कॉंग्रेस की परवा नहीं करते हैं इसलिए एक कॉंग्रेस वाले छितक ते गए हैं लोगों परशान हो गए हैं और जो गरीब आख बंद करके आधी रोटी खाएंगे इंजरा को लाएंगे जो नारा देते थे ना वो सारे के सारे कॉंग्रेस को छोड़ चुके हैं क्योंकि मोदी ने गरीब कल्यार का इमानदार इसे काम किया पचीस करोड गरीबों को गरीबे से बाहर निकाला गरीबों को गर दिया गरीबों को बैंक का खाता दिया गरीबों को रोजगार के अउसर दिये आज आदिके बात कॉंग्रेस ने गरीबों को अपना चुनाव का एजंडा बनाया हर चुनाव में नेरू के जमाने से मनमोन सिंगी सरकार तक कॉंग्रेस की रिमोट सरकार चलते थी इस परिवार ने हर चुनाव के पुराने रेकॉर्ड निकाल लीजिए वो हर सभा में एक ही मंत्र बोलते थी गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गरीब-गर